हेलो दोस्तों कैसे आप सभी उम्मीद करता आप सभी अच्छे होंगे चैनल पर नहीं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस करें दोस्तों आज हम इंडिया बना इंग्लेंड खेलने वाले हैं और मैं आपका टाइम ना वेस्ट करते हुए सीधा मैं आपको ग्राउंड की तरफ लेके जाता हूं जहां पर इंडिया और इंग्लेंड का टॉस होने वाला है तो चलते हैं गाइस बहुत मज़ा आने वाला है देखना जरूर और कमेंट करके बताना गाइस के गैम प्ले कैसा है मैच में आप सभी का स्वागत है मैच के लिए ग्रीन पिछ रखा गया है शुरुवाती ओवर्स काफी निर्णाइक होंगे बल्ले बाजों की तकनी का आज एक करा इमतहान होगा कैप्टन ने यहाँ टॉस जीत के गेन बाजी करने का फैसला किया है आपके स्क्रीन पे है दोनों टीमों की खिलारी जो आज मैदान में उतरेंगे स्वागत है आप सबका इस शानदार सेडियम में अमपाईज नई गेन के साथ पिछ की तरह बढ़ते हुए मिड आफ पर फील्डर मौजूद बल्ले बास तयार अपनी पहली गेन का सामना करने के लिए चार रण बौका मिला और कैशिंग किया बल्ले बास ने गेन बासों को ज्यादा अनुशासन से गेन बासी करनी होगी अब बल्ले बास ने साफ्ट हैंड से खेला इस गेन को काफी संबल कर खेल रहे हैं बल्ले बास लंबी इन इस खेला चाहते हैं आसानी से खेला एक रन के लिए अच्छा शार बस सिंगल ही मिलेगा तेज गेन बासी को खेलना फसंद करते हैं ये बल्ले बास जबर्दस शाट कोई नहीं रोख पाएगा इस गेन को बाउंडरी जाने से दर्शकों ने बड़िया माहौल बनाया है आज क्वालिटी क्रिकेट जो देखने मिल रही हुने स्पिनर आया है अटाइक में स्पिन गेन बाजी खेलने के लिए क्रीस का बहुत अच्छा उप्योग करते हैं ये ये शौट बढ़िया है अच्छी टाइमिंग और गैप में भी मिल जाएंगे चार रन गेन बाज को अपनी लाइन लेंग में थोड़ा अनुशासन देखाना होगा बहुत सुन्दर खूबसुरत शौट चार रन के लिए गेन बाज साइड चेंज करते हुए राउंद विकेड अब गेन बाजी करेंगे शांदार शौट दिल खुश होगे ये शौट देखकर रफसुरत अब गेन बाज के अपीर वह और राउंद करेंड़िव खूबस दिल खुबस स्वासन थाल छेकी के एद प्र faking for a no ball, нач वार्ड़व, बतो होड़व, देड़ेदे होड़ग, फर्टमेक किवोEM, लेड़ेदी, ₝ वार्ड़ उ lever बीन स्प्रीन नाओ काफी निरास लग रहे हैं अगली पारी में कोशिश करेंगे कि ऐसी गल्ती फिर ना दोरा आए अच्छी एकुरिसी दिखा रहे हैं गेंद बाद अपने स्पेल में आसानी से खेला एक रन के लिए किसी भी फॉर्मेट में सिंगल्स और डबल्स सबसे महतु पूर होते हैं तेज गेंद बाद को लाए गया है दूसरे छोर से मिडाउन को लॉंगाउन की तरफ लाया गया है पाउर प्ले की समापती कप्तान अब दो से ज्यादा फील्डर्स 30 यार्ट सर्कल के बाहर रख सकते हैं आसानी से खेल दिया काफी संबल कर खेल रहे हैं बल्ले बाद लंबी ये निद खेला चाते हैं आसानी से खेला एक रन के लिए सीधा फील्डर के पास खेल दिया है गैप ढूनने में असमर्थ अच्छा शौट दो रन मिल सकते हैं डीप पॉइंट पर फील्डर तो लगता है इनकी लाइन आफस्टम के बहुत ज़्यादा बाहर होगी काफी तेज़ और लगाई है पहले रन के लिए क्या दो रन मिलेंगे यहाँ पर बैटर इन गरनिंग बिट्वीन दो विकेड दोनों बल्लेबाज उनके बीच क्याप में खेल दिया है क्या दूसरा रन्चुरा पाएंगे कप्तान ने अपने रिसोर्स को बहुत अच्छी तरह से यूज़ किया है अच्छा शॉर्ट बस सिंगल ही मिलेगा खूबसूरत थ्रो बिलकुल स्टम्स के उपर स्पिन गेजमाज वापस आते हुए ये गेन फिर से डालनी पड़ेगी वाइड बॉल डीप पॉइंट पर फीलर तो लगता है इनकी लाइन आफस्टम्स के बहुत ज्यादा बाहर होगी फाइन लेक पर कोई फिल्डर ने गेन बाजी आफस्टम्स के बाहर रखनी होगी अब आसानी से केला एक रन के लिए स्टम्स के बहुत करीब थी ये थ्रो बढ़िया फील्डिंग ओवर दुविकेट गेन बाजी करने का निन में अच्छा शॉर्ड बस सिंगल ही मिलेगा मिलाफ फिल्डर को बाउनरी पर भेज दिया गया है सिंगल लेकर बले बाज अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे हैं रन रेट बढ़ाने के लिए थोड़े चांसेज लेने होंगे अब बाध चैर रहे रहे हैं लॉंग लेग लग गया है शॉर्ट बॉल की उमीद कर रहे होंगे बले बाज गेन बाजी में बदलाओ तेज गेन बाज वापस आते हुए अंतिम ओवर्स के लिए विकेट्स को हाथ में रखना बहुत ही इंपॉर्टन्ट होगा आसानी से खेला एक रन के लिए अच्छा थ्रोफील्डर का तेज और बिल्कुल ठिकाने पे अच्छा शॉड बस सिंगल ही मिलेगा और ये चार रन का तौफा निराश हजनक फील्डिंग सही जगा पे मौजुद तो थे मगर शायद सतर्क नहीं सिंगल लेकर बल्लेबाद अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे है बहत अच्छी रनिंग बिट्विन दो विकेट्स दोनों बल्लेबाद उनकी बीच बहुत अच्छी रनिंग बट्विन दो विकेट्स ये रही पारी की आखरी गेन आपके सामने नो बाल का इशारा बल्लेबाद को मिलेगी आप फ्री हिट्विन दो विकेट्स ये रही पारी की आखरी गेन आपके सामने खराब फील्डिंग फील्डिंग का स्तर वेटर रखना होगा खिलाडियों को इनिंग्स की समाप्ती सलामी बल्लेबादों को जल्दी पैड़ अप करके बापस क्रीस पर उतरना होगा हमें ये अच्छा मुकावला देखने को मिल रहा है विकेट्स समबाल के खेलना होगा बैटिंग टीम को सब तयार इनिंग्स की पहली गेंद के लिए और ये मैक्सिमम गेंद जाएगी बाउन्डरी के ऊपर से चक्के के लिए रन रेट को नियंतरन में लाने के लिए विकेट्स की आवश चकता है फील्डिंग टीम को चौका बैतरी शौर्ट बल्ले बास द्वारा दर्शकों ने बढ़िया माहौल बनाया है आज क्वालिटी क्रिकेट जो देखने मिल रही हुने बढ़िया लेंग बल्ले का किनारा लगा और कैश दे बैठे बल्ले बास बेविलिन का लंबा रस्ता तैय करते हुए तारीफ करनी पड़ेगी गेंद बास की यहाँ पर अच्छे रिदम में लग रहे है आसानी से खेला एक रन के लिए वाह क्या क्लीन बैक स्वेंग छे रन देखना होगा क्या गेंद बास शॉट पिछ गेंद की कोशिश करेंगे इस पिछ पे अच्छा शॉट बस सिंगल ही मिलेगा थेज गेंद बास को लाया गया है पूरी तरसे चुगए बढ़्या केन बाजीन घुल्त पैर हो सकती थी वहां पर पूरी तरह से चूग गए बढ़िया गेनबाजी गेनबाज अच्छी ले में लग रहे है क्या ये विकेट ले पाएंगे? चली देखते हैं बल्लेबाज को बिल्कुल आइडिया नहीं था उस गेनद को कैसे खेले बल्लेबाज जरूर पिछली गेनबाज के बारे में सोच रहे होंगे आसानी से खेला एक रन के लिए क्या शोट लगाएं है फिल्डर्स बने दर्शक पाउर प्ले के समापती कफटान आप दो से ज्यादा फिल्डर्स थर्टी यार्ट सर्कल के बाहर रख सकते हैं बल्लेबाज के फुट्वर्ट पे सवाल उठाते हुए गेनबाज यी बहुत ही बढ़िया गेनबाज अच्छी ले में लग रहे हैं क्या ये विकेट ले पाएंगे चली देखते हैं हवा में दे मारा है गजब का कैच बल्लेबाज है इसी फिल्डिंग देखकर इस विकेट की तलाश थी इने कैप्टन काफी खुश गेनबाज से कप्तान ने बड़िया फिल्ड लगाई है और गेनबाज भी फिल्ड के अनुसार ही गेनबाजी कर रहे है उठा के मारा है और सटिक थ्रो की अपेक्षा थी यहां पे हवा में खेला है ये शौर्ट अच्छा त्रो फिल्डर का तेज और बिलकुल ठिकाने पे स्टेडियम दर्शकों से पूरी तरह से भरा हुआ है और क्रिकेट का आनंद उठा रहे है छतुराई से गेन बाजी कर रहे है गेन बाज गेन बाज अच्छी ले में लग रहे है क्या ये विकेट ले पाएंगे चली देखते हैं तगड़ा शॉट बले के एकदम बीच से निकली ये गेन देखते है स्पिनर को इस पिच पर कितना परचेस मिलता है गेन बाज अपने प्रिफ़र्ड एंड से गेन बाजी करते हुए आसानी से केला एक रन के लिए काफी मेहनत करनी पड़ी ये त्रोक कलिक करने में बहुती बढ़िया गेन बाजी का प्रदेशन गेन बाज दुआरा बल्ले बाज जरूर पिछली गेन के बारे में सोच रहे हूंगे उठा के मारा है सम्स के बहुत करीब थी ये त्रोक बढ़िया फील्डिंग स्थाण डारे में बढ़िया कि बढ़िया से जिर्डोपक बढ़िया स्पिन गेन बाजी खेलने के लिए क्रीस का बहुत अच्छा उप्योग करते हैं ये तकड़ा शॉक गलने के एक दम बीच से निकली ये गेन पूरी तरह नियन तरण में थे बल्ले बाज धीमी गेन इस पिच पे अच्छा विकल्प होगा गेन बाज लाइन से चूके और वाइड बॉल का इशारा हवा में देमारा है स्पिन गेन मार्ज वापस आते हुए रणिंग बिट्वीन दे विकल्प बैटर हो सकती थी वहाँ पर तगरा शाट कॉन्फिडेंस बरपूर दोनों बल्ले बाज एक दूसरे को मबारच देते हुए अपनी जीत की खुशी मनाते हुए प्रूसरे की खुशी मनाते हुए प्रूसरे की खुशी मनाते हुए